So guys welcome to all of here and this is Anshu. Guys start करते हैं यहाँ पे अपना फिर से। देखो मैं इंपॉर्टेंट कुछ ये क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ एंड एंड कुछ डायमेंशंस हैं। अगर डेफिनेटली कंप्लीट कर लोगे आपके एग्जाम के लिए 1 नंबर केवल केवल यहाँ से आएगा। भाई कहते हो केवल 1 नंबर का, 1 नंबर अगर बता दो भाई point two five important role play करता है, पॉइंट टू फाइव। बाकी आप समझदार हो, जैसा आपका मेरिट जिस दिन इनरोलमेंट लिस्ट आता है ना एयरफोर्स का, उस दिन पॉइंट टू फाइव से बंदा आउट हो जाता है, देन पता चलता है कि भाई पॉइंट टू फाइव का इंपॉर्टेंस क्या होता है। सो एक एक नंबर जोड़ के ही 25 होते हैं। सो उस बेसिस पे इस टॉपिक्स को, मतलब कि मैं 5 मिनट की वीडियो के अंदर फिनिश करूँगा कि 7-8 मिनट से पहले ख़त्म हो जाए, बट आप इन्हें नोट डाउन कर लेना और इसका मैं आपको पीडीएफ बना के दे दूँगा telegram channel अपने Online Education पे, और जो डाउट बनता हो आप मुझसे ज़रूर आस्क करना, ठीक है। हाँ भाई, और इसे मैं टाइप नहीं कर पाया, टाइप इस वजह से नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए, सो अभी उस पर थोड़ा फोकस कर रहे हैं अपना, तो आप करिए, बट मुझे है कि आपका एग्ज़ाम भी होना है तो साथ में ये भी चलता चलेगा, तो क्योंकि फिजिक्स के पेपर्स वगैरह हैं, then definitely साथ में ये भी और वो भी दोनों मैनेज होता चलता रहेगा। और ओवरऑल अपना जो लूसेंट का सीरीज चल रहा था वो कंप्लीट हो गया है, बट आपको अगर 15 प्लस स्कोर करना है तो आप उस सीरीज़ को कंप्लीट कर लीजिए। सो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर प्रकाश की चाल आप सभी को पता होता है, द स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है, three point zero into ten to power eight metre per second, सभी को पता होता है। फ्लाइंग कांस्टेंट एच, ठीक है, ई बराबर एच सी अपान लेमडा, ई बराबर एच वी जीरो होता है, वी, वी बराबर होता है एच, वी बराबर होता है सी अपान लेमडा, तो ई बराबर एच सी अपान लेमडा, इससे न्यूमेरिकल आपके एग्जाम पे बन जाता है। सो, इसका जो मान होता है वो क्या होता है, six point six into ten power minus thirty four joule second, joule second होता है, जूल सेकेंड। आगे बढ़ते हैं, मूल आवेश इलेक्ट्रॉन पे चार्ज सभी को पता होता है, और प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन इन तीनों पे चार्ज सेम ही होता है, प्लस माइनस डजन मैटर यहाँ पे सभी। मान लो अगर प्रोटॉन आता है तो पॉजिटिव हो जाता है, इलेक्ट्रॉन पे माइनस हो, माइनस होता है, ठीक है। So one point six into ten power minus nineteen coulomb. आगे बढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, nine point one into ten power minus thirty one kilogram, nine point one into ten power minus thirty one kilogram. Electron का द्रव्यमान कितना होता है, नौ दशमलव एक गुणा दस के घात माइनस थर्टी वन, मतलब इकतीस किलोग्राम। आगे बढ़ते हैं, जैसे लास्ट टाइम यहाँ पे पूछा था कि one upon four pi epsilon zero का यूनिट क्या होता है, तो newton metre square per coulomb square. यहाँ पे एप्सिलॉन जीरो या एप्सिलॉन not जो बोलते हो आप, इसका केवल केवल अलग से यूनिट होता है, वो होता है कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो दोनों को आपको लर्न करना है, नहीं तो दिक्कत हो जाए, और ये सारे के सारे आपको लर्न करने ही पड़ेंगे, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नौ दशमलव एक into ten power minus thirty one kilogram. अब देखो कूलाम पे जो बल नियतांक होता है, वैसे जो फार्मूला होता है ये इलेक्ट्रिक फील्ड का होता है, F equal to one upon four pi epsilon zero, ठीक है ना। तो कूलाम बल नियतांक one upon four pi epsilon naught का जो मान होता है वो होता है nine point zero into ten to power nine newton metre square per coulomb square. आगे निर्वात की चुंबकशीलता mu zero upon four pi, mu zero upon four pi की अगर मान का बात कर लेते हैं तो one into ten to power minus seven होता है, बट यहाँ पे केवल केवल म्यू जीरो का मान पूछा है ना, चुंबकशीलता म्यू जीरो ही तो होता है, तो four pi into ten to power minus seven henry per metre. आपका स्वप्रेरण गुणांक होता है उसका भी यूनिट पूछा जा चुका है, तो वो केवल केवल हेनरी होता है।
आगे बढ़ते हैं, निर्वात की विद्युतशीलता जिसे एप्सिलॉन नॉट बोलते हैं, एप्सिलॉन जीरो, आप जो भी बोलते हैं। अच्छा बताना कमेंट में कमेंट करके कि आप क्या बोलते हो, एप्सिलॉन नॉट बोलते हो कि epsilon zero. Real epsilon naught होता है, बट आप बताना। Eight point eight five into ten power minus twelve farad per metre, farad per metre. आगे अवोगाद्रो संख्या, इसका मान भी आपको पता होना चाहिए। एन इक्वल टू जो वैल्यू पूछ ली जाती है six point two into ten power twenty three प्रति ग्राम परमाणु, ठीक है, six point two into ten power twenty three प्रति ग्राम परमाणु। आगे बढ़ते हैं, वोल्टमैन नियतांक। वोल्टमैन नियतांक का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, one point three eight into ten power minus twenty three joule per kilogram. One, और देखो ये वाला नोट कर लेना, वोल्टमैन नियतांक और रिडबर्ग नियतांक, ये दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये वाले दोनों के दोनों। सो आपको इन्हें नोट डाउन कर लेना है। वोल्टमैन नियतांक one point three eight into ten power minus twenty three और रिडबर्ग नियतांक one point nine seven into ten power seven metre. आगे बढ़ते हैं, ओके गाइस देखो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सी क्या है भौतिक राशियाँ, उनके डायमेंशंस, तो इन्हें भी अपने को कंप्लीट करना है। अगर आप इन्हें करते हो कंप्लीटली आपका इसी से फंसने वाला है, मतलब ऊपर और नीचे वाले को आपको दोनों सेक्शन आज का आज का सेशन कंप्लीट करते हो 1 नंबर फंसेगा। बट इससे पहले आपको कुछ बताता हूँ, ठीक है। एग्जाम के लिए काउंटिंग के 49 डेज बचे हैं अभी। ऑलमोस्ट मैं आपको सजेस्ट करूँगा परीक्षा पे टेस्ट नहीं लगा रहे हो या लगा रहे हो तो अच्छी बात है, मीन्स मैं परीक्षा को रिकमेंड करता हूँ, बट ओवरऑल इसके अलावा भी आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अभी आप अगर ऑफलाइन टेस्ट लगा रहे हो तो भाई साइड में रख दो, ठीक है, और ऑनलाइन टेस्ट की ओर बढ़ जाओ, क्योंकि आपका पेपर जो होना है वो भाई ऑनलाइन ही होना है। और जो आपका ऑफलाइन मिलता है ना वो 120 से 130 रुपये का मिलता है, यहाँ पे 140 रुपये का मिलता है, और टेस्ट सीरीज़ और बोथ लैंग्वेज पे ब्रदर मिल जाता है। आप रैंक देख पाते हो, जैसे एयरफोर्स का रिजल्ट आता है जिस दिन तो 16 से 17 हज़ार कैंडिडेट निकाल पाते हैं, छः से सॉरी सात से आठ लाख जो स्टूडेंट मतलब कैंडिडेट फॉर्म फिल करते हैं उसमें। बट आगे क्या होता है, रिजल्ट क्या आता है, रिजल्ट तो कुछ ही नहीं आता, मतलब कि 16 से 17 हज़ार। तो जैसे कि यहाँ पे परीक्षा ऐप पे एक टेस्ट को कम से कम एक एक लाख लोगों ने लगाया टेस्ट को। अगर 1 लाख में अगर आपका रैंक एवरेज अगर 2000 तक आता है तो आपको लगना चाहिए कि हाँ आप 1 लाख में 2000 आ रहे हो, आपकी रैंक और आपकी मिस पढ़ाई अच्छी चल रही है। अगर आपका इतना नहीं आ रहा है तो आपको थोड़ा और मेहनत करना चाहिए और करोगे तभी जाके सिलेक्शन ले पाओगे। बाकी आप चेकआउट कर लेना, यहाँ पे एक्स का अलग अवेलेबल है, वाई का, वाई के लिए तो केवल 40 टेस्ट हैं, केवल इसी प्राइस में 40 प्रैक्टिस सेट, और एक्स के लिए 30, 35 तक मिल जाते हैं, 35 एक्स के लिए भी और वाई के लिए 40 तक। इनको आपको खूब प्रैक्टिस करनी है, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो। और देखो मैं कहूँगा एग्ज़ाम से पहले आप भाई सब खत्म कर दो, ग्रेड अप, टेस्ट बुक, परीक्षा, जितने भी टेस्ट है ना सब खत्म कर दो, बस इन्हीं से क्वेश्चन आएंगे। जो इस समय मतलब आप इस पे लगा रहे हो, इस पे पहले एक्स का लगाओ, पहले इस पे एक्स का लगाओ, देन एक्स वाई वाले पे जो मिलता है उसका एक्स का लगाओ। मतलब कि मेरा कहने का मतलब है साढ़े सात सौ क्वेश्चन, तीस टेस्ट है ना, तो पच्चीस अगर हर एक में होंगे तो पच्चीस तिरका पचहत्तर, साढ़े सात सौ क्वेश्चन फिजिक्स के, और दूसरे टेस्ट में साढ़े सात सौ मतलब पंद्रह सौ क्वेश्चन हो जाएगा। और पंद्रह सौ क्वेश्चन जब फिजिक्स के आपके तैयार हो जाएंगे ना, क्वेश्चन बाहर से आ ही नहीं सकता, ठीक है ना। तो कुछ दिमाग लगाओ, बाकी आप समझदार हो। बाई करते टाइम कूपन कोड का ऑप्शन आएगा तो ONLINED50 डाल देना, जिससे आपको 50% का ऑफ मिल जाएगा आप बाई करोगे तो, ठीक है। तो वही टेस्ट सीरीज एक सौ चालीस रुपये में मिल जाएगी, बाकी आप देख लेना लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
एंड सॉरी थोड़ा सा टाइम मैंने ज़्यादा ले लिया। देखो यहाँ पे one upon four pi epsilon naught का विमा एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. वैसे इससे निकाल सकते हो, एफ का M L T minus two होता है, इसका आ जाएगा, इधर आ जाएगा एल स्क्वायर, तो फोर पाई साइलेंट हो जाएगा, क्यू वन क्यू टू का होता है एटी और एट्टी, बस इजीली इससे फाइंड आउट कर सकते हो। आपका जो डायमेंशन आ जाएगा M L three T minus four A minus two, मतलब कि आपको इसे याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा सीधा फार्मूले से निकाल सकते हो। एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, ठीक है, इससे निकाल पाओगे। इससे यहाँ पे रहने दो, इसे ऊपर ला दो, इसे नीचे ला दो, निकाल दो जाके। विद्युतशीलता एप्सिलॉन not same, विद्युतशीलता एप्सिलॉन not same, इसी से इसी फार्मूले से जाके निकाल सकते हैं। आगे यूनिट देखो, newton metre square पर कूलाम स्क्वायर, इसका देखो कूलाम स्क्वायर पर newton metre square, newton metre square, ठीक है, और फैराडे प्रति मीटर भी होता है। वैद्युत क्षेत्र इलेक्ट्रिक फील्ड ई बराबर एफ अपान क्यू, ई बराबर एफ अपान क्यू, इससे निकाल पाओगे। एफ क्या क्या होता है, M L T minus two, M L T minus two, Q का क्या होता है ए टी, क्यू बराबर I T होता है तो ए टी, बस इससे ऊपर नीचे तो कर ही सकते हो, I think कोई दिक्कत नहीं होगा। M L T minus three A minus one, okay, M L T minus three A minus one. वैद्युत विभव या विद्युत वाहक बल सिंपल है, वी बराबर डब्ल्यू अपान क्यू, डब्ल्यू कार होता है तो कार बराबर एफ इंटू एस से भी निकाल सकते हो, बट मुझे याद है तो M L two T minus two upon Q क्या हो जाएगा ए टी, ऊपर नीचे कर लो, आ गया राइट आंसर। आगे विभव प्रवणता सेम होता है। वैद्युत ध्रुवागुण आपके एग्जाम पे बहुत बार पूछा है, वैद्युत ध्रुवागुण नेवी के एग्जाम पे दो बार पूछा है, मुझे अच्छे से याद है। एमआर के एग्जाम पे भी एक बार पूछा है। वैद्युत ध्रुवागुण एलटीए होता है, क्या होता है, एलटीए होता है। आगे क्यों पूछता है वैद्युत ध्रुवागुण और चुंबकीय ध्रुवागुण में कैंडिडेट कंफ्यूज हो जाता है। आगे धारिता पढ़ा होगा ना, क्यू बराबर सी अपान वी, तो सी बराबर आ जाएगा, सी बराबर क्या आ जाएगा क्यू वी, सी बराबर क्यू वी आ जाएगा, क्यू वी, बस इसी से निकाल देना। क्यू यहाँ पे आपका क्यू बराबर I T मतलब ए टी हो जाएगा, और वी विभवांतर है तो विभवांतर का वेलोसिटी मत समझना, विभवांतर का M L two T minus three A minus one ये होता है। अब आगे हल हल कर पाओगे इजिली, ठीक है। और क्या हो गया, विभव प्रवणता हो गया, वैद्युत ध्रुवागुण लागुण हो गया, धारिता हो गया, प्रतिरोध, प्रतिरोध ओम का नियम क्या होता है, वी बराबर I R, V बराबर I R, तो आर बराबर क्या हो जाएगा वी अपान आई, आर बराबर वी अपान आई, वी यहाँ पे, वी यहाँ पे वो विभव प्रवणता ही है, तो जो अभी मैंने लिखा M L two T minus three A minus one, ठीक है, और आई का क्या हो जाएगा, आई का ए हो जाएगा, बस इसे कर लेना है। आगे चलते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता, M L three T minus three A minus two, M L three T minus three A minus two. आगे विशिष्ट चालकता, इसे याद कर लेना, विशिष्ट चालकता, ये जितनी भी डायमेंशंस दी हुई हैं अगर आप मिस करते हो तो आपका थोड़ा सा हानि होने वाला है, 1 नंबर गायब हो सकता है। चुंबकीय क्षेत्र M T minus two A minus one, चुंबकीय क्षेत्र M T minus two A minus one, चुंबकशीलता mu zero का आराम से निकाल सकते हो, mu zero upon four pi I one I two upon R square से जाके निकाल देना, ठीक है। चुंबकशीलता बी बराबर, देन आपको चुंबकीय क्षेत्र की तो पता होनी ही चाहिए, M T minus two A minus one, ठीक है। और चुंबकीय फ्लक्स कैसे निकालोगे, फाई बराबर बी डॉट ए होता है, फाई बराबर बी डॉट ए, बी जहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र होता है, ए आपका एरिया होता है। आगे बढ़ते हैं, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एल टू ए, चुंबकीय फ्लक्स मैंने बता दिया फाइबर और बी डॉट ए होता है, फाइबर और बी डॉट ए, जहाँ पे बी आपका क्या है मैग्नेटिक फील्ड है और ए आपका एरिया है, इस बेसिस पे आप निकाल पाओगे। आगे स्वप्रेरण गुणांक, अन्योन्य प्रेरण गुणांक या अन्योन्य प्रेरकत्व सभी का सेम ही होता है, M L two T minus two A minus two, ठीक है, इससे लेके आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और इनका जो यूनिट होता है वो हेनरी होता है। गाइस अभी भी अगर आपका कोई डाउट बनता हो मुझसे आस्क करना, मैं जरूर रिप्लाई करूंगा। और आपको इन मान इन वैल्यूज़ को कंप्लीट कर लेना जो आपके एग्जाम पे आने वाले हैं सेम 1 नंबर का। तो ऑल द बेस्ट, जो डाउट बनता हो कमेंट सेक्शन में आस्क करना। Take care and love you to all for watching the video.